C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक 19 हमारे sathi जानवर, सफ़ा नंबर 124। टक की आवाज़ सुनकर क्लास में बैठे सभी बच्चे चौंक गए। आवाज़ छत पर लगे पंखे से आई थी। कल्याणी चिल्लाई, देखो देखो, उस कोने में देखो, चिड़िया पंखे से जख्मी हो गई। पीटर झट से उठा और चिड़िया को उठा लाया। चिड़िया दर्द से तड़प रही थी। नवजोत और अली जल्दी से जाकर एक कटोरी में पानी ले आए। पीटर ने चिड़िया को प्यार से सहलाया। पानी की कटोरी चिड़िया की chonch के पास लगाई। चिड़िया ने थोड़ा पानी पिया। पानी पीकर वो धीरे-धीरे अपने पर फड़फड़ाने लगी। नवजोत ने सभी बच्चों को पीछे हटने के लिए कहा। उन्होंने देखा कि चिड़िया आहिस्ता आहिस्ता उड़ने की कोशिश कर रही है। तभी फुर्र की आवाज़ के साथ चिड़िया बाहर उड़ गई। इस सफ़े पर एक गौरैया की तस्वीर है जो कि जख्मी है और एक बच्चे के हाथों में मौजूद है। दूसरी तस्वीर में कल्याणी, पीटर और अली की तस्वीर दिखाई गई है जो कि उड़ती हुई चिड़िया को देख रहे हैं। सफ़ा नंबर 125। अगले दिन बच्चों ने देखा एक चिड़िया कमरे में चक्कर लगा रही है। बच्चों ने ये पहचानने की कोशिश की कि क्या वो पहले दिन वाली चिड़िया थी। उन्हें लगा कि ये वही चिड़िया है। उन्होंने जल्दी से पंखा बंद कर दिया और ताली बजाने लगे। जुमलों को सही तरतीब में लिखो। पीटर ने चिड़िया को प्यार से सहलाया। बच्चों ने देखा एक चिड़िया उनकी क्लास में चक्कर लगा रही है। नवजोत और अली जल्दी से जाकर एक कटोरी में पानी ले आए। फुर्र की आवाज़ के साथ चिड़िया क्लास से बाहर उड़ गई। चिड़िया पंखे से जख्मी हो गई। इस सफ़े की बाईं जानिब एक तस्वीर दिखाई गई है जिसमें एक बिल्ली अपने बच्चों के साथ मौजूद है। शंकर बहुत खुश था। उसके घर के आँगन में बिल्ली ने चार बच्चे जो दिए थे। वो अपना खाली वक्त वहीं गुजारने लगा। एक सुबह बिल्ली के रोने की आवाज़ से उसकी नींद टूटी। जानते हो बिल्ली कैसे रोती है? वो आँगन की तरफ भागा।
देखा तो बिल्ली अपने तीन बच्चों को साथ चिपकाकर रो रही थी। एक बच्चा गायब था। उसने बाहर जाकर देखा तो मालिनी बिल्ली के बच्चे को सहला रही थी। शंकर ने मालिनी को घर के आँगन में बुलाया। मालिनी ने बिल्ली को रोते हुए देखा। सोचो, मालिनी ने क्या किया होगा? जानवरों के जज्बात के बारे में गुफ्तगू करने से बच्चे जानवरों से हमदर्दी रखने वाले बन सकते हैं। सफ़ा नंबर 126 इस सफ़े की बाईं जानिब एक गाय की तस्वीर दिखाई गई है। भोली मीनू की गाय है। मीनू रोज सुबह भोली को मैदान में चराने के लिए ले जाती है। एक दिन तेज़ी से आते हुए स्कूटर से भोली के पाँव में चोट लग गई। जख्म से खून निकलने लगा था। अब मीनू के घर के लोग क्या करेंगे? चंदू धोबी अपने गधे का बहुत ख्याल रखता है। गधा भी तो उसके बहुत सारे काम करता है। तस्वीर में देखो और लिखो कि चंदू अपने गधे के लिए क्या-क्या करता है। यहाँ चार तस्वीर दिखाई गई हैं। पहली तस्वीर में चंदू अपने गधे को नहला रहा है। दूसरी तस्वीर में चंदू अपने गधे को घास खिला रहा है। तीसरी तस्वीर में चंदू अपने गधे को पानी पिला रहा है। और चौथी तस्वीर में चंदू अपने गधे को फूलों से सजा रहा है। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर 127। क्या तुम्हारे घर में या पड़ोस में किसी के यहाँ पालतू जानवर हैं? कौन सा? क्या तुम उसे किसी प्यार के नाम से पुकारते हो? किस नाम से? तुम क्या करते हो जब तुम्हारे पालतू जानवर को भूख लगती है, गर्मी या सर्दी लगती है, कोई परेशान करता है, चोट लगती है? यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। हम पालतू जानवरों को घर पर रखते हैं, उनकी देखभाल करते हैं। टेबल में ऐसे कुछ जानवरों के नाम दिए गए हैं। टेबल को मुकम्मल करो। यहाँ एक जदूल यानी टेबल दी गई है। इसके पहले कॉलम का उन्वान है जानवरों के नाम। दूसरे कॉलम का उन्वान है उन्हें क्यों पालते हैं। पहला कॉलम जानवरों के नाम। कुत्ता, उन्हें क्यों पालते हैं? खाली जगह।
जानवरों के नाम खाली जगह। उन्हें क्यों पालते हैं? ये दूध देती है। जानवरों के नाम खाली जगह। उन्हें क्यों पालते हैं? ये गाड़ी खींचता है। जानवरों के नाम बैल, इन्हें क्यों पालते हैं? खाली जगह। जानवरों के नाम मुर्गी, उन्हें क्यों पालते हैं? खाली जगह। जानवरों के नाम मछली, इन्हें क्यों पालते हैं? खाली जगह। जानवरों के नाम खाली जगह। प्यारा या प्यारी लगती है। जानवरों के नाम शहद की मक्खी, इन्हें क्यों पालते हैं? खाली जगह। हम जानवरों को पालते हैं और उनकी देखभाल भी करते हैं। इस रिश्ते को समझने से बच्चों को जानदारों के दरमियान बाहमी इन्हिसार समझने में आसानी होगी। सफ़ा नंबर 128 परिंदों का प्याऊ। मिट्टी का एक चौड़े मुँह का बर्तन लो। बर्तन को रस्सी से बांधकर लटकाओ, जैसा तस्वीर में दिखाया गया है। सफ़े की बाईं जानिब एक तस्वीर दिखाई गई है, जिसमें पेड़ की शाख पर एक चौड़े मुँह वाले बर्तन को रस्सी से बांधा गया है और गौरैया चिड़िया उसमें से पानी पी रही है। अब इस बर्तन में पानी डालकर उसे किसी पेड़ की शाख पर या घर के बाहर किसी खूंटी पर टांग दो। उसमें रोज पानी भरो। देखो पानी पीने के लिए कौन-कौन से परिंदे वहाँ आते हैं। पानी की ज़रूरत हमें भी है और जानवरों को भी। ऐसी ही कुछ और चीज़ें हैं जिन्हें हम और जानवर दोनों इस्तेमाल करते हैं। ऐसी तीन चीज़ों के नाम लिखो। यहाँ जवाबात के लिए जगह दी गई है। तुमने अपनी फहरिस्त में खुराक ज़रूर इस्तेमाल किया होगा। तुम जानते ही हो हमारा खाना कितने अलग-अलग किस्म का होता है। इसी तरह जानवरों का खाना भी मुख्तलिफ़ अक़साम का होता है। क्या तुमने कभी जानवर को कुछ खिलाया है या किसी और को खिलाते हुए देखा है? अगर हाँ तो टेबल में लिखो। परिंदों का प्याऊ बनाने में बच्चों की मदद करें। इसे बाहर खुले में ऐसी जगह रखें ताकि बच्चे परिंदों को नज़दीक से देख सकें और उनके बारे में बहुत सी मालूमात हासिल करें। सफ़ा नंबर एक सौ उनतीस। यहाँ एक जदूल दिया गया है।
जिसके दो कॉलम हैं। पहला कॉलम, तुमने किस जानवर को खिलाया? दूसरा कॉलम, क्या खिलाया? यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। तुम उन जानवरों को खाना क्यों खिलाते हो? किस जानवर को सबसे ज़्यादा बच्चों ने खाना खिलाया? उसे क्या-क्या खिलाया? देखो, क्या हमारी फहरिस्त में ये नाम भी हैं? मालूम करो कि ये क्या खाते हैं। चूहा, कॉकरोच, चमगादड़, मकड़ी, छिपकली, कौवा, गिलहरी, बंदर, सुअर। याद करो, क्या कभी किसी जानवर ने तुम्हारी मर्ज़ी के बगैर तुम्हारा खाना खाया है? कैसे? यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर 130। कौन क्या खाता है? इसे अलग-अलग रंगों की लकीरें खींचकर मिलाओ। एक मिसाल नीचे दी गई है। यहाँ मुख्तलिफ बॉक्स बनाए गए हैं। चूहा, इंसान, रोटी, फल, सब्जी, रोटी, बकरी, मच्छर, कीड़े मकोड़े, चींटी, सांप, घास, गौरैया, छिपकली। यहाँ मिसाल के तौर पर बकरी के बॉक्स को रोटी, रोटी, फल, सब्जी और घास के साथ मिलाया गया है। फहरिस्त में जानवरों के नाम लिखो। यहाँ एक जदूल दिया गया है जिसके तीन मुख्तलिफ कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है ऐसे जानवर जिन्हें तुमने छुआ है। दूसरे कॉलम का उन्वान है ऐसे जानवर जिन्हें तुमने छुआ नहीं हो मगर छू सकते हो। तीसरे कॉलम का उन्वान है ऐसे जानवर जिन्हें तुम छू नहीं सकते। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। तुमने देखा कि कुछ जानवरों को हम छू सकते हैं। ये ज़्यादातर हमारे घरों में और Aas Pass रहते हैं। उनमें से कुछ हमारी मदद भी करते हैं। कुछ जानवरों के पास हम नहीं जाते, डर लगता है कि कहीं काट ना लें, नुकसान ना पहुंचाएँ या खा ही ना जाएँ। बच्चों से ये गुफ्तगू की जा सकती है कि जानवरों और परिंदों को छूने का मतलब है उन्हें प्यार से सहलाना, ना कि उन्हें परेशान करना। अगले सफ़े पर दिखाई गई तस्वीर के ज़रिए कुदरत में मौजूद तनासुब और तवाज़ुन को दिखाया गया है। बच्चों को ये बात आसान और सादा तरीके से वाज़े करना ज़रूरी है। सफ़ा नंबर 131।
रानी का बाग। इस तस्वीर को पढ़ो और क्लास में तबादला ख़याल करो। इस सफ़े पर चार तस्वीर दिखाई गई हैं। पहली तस्वीर में रानी हाथों में आम लिए हुए बैठी है और माली आमों की टोकरी के पास बैठा है। रानी के बाग से माली आम के टोकरे लाया है। रानी, इतने सारे आम, बहुत खूब। माली, महारानी जी, अगर परिंदे ना खाते तो आम इससे दो गुने होते। रानी, क्या कहा? परिंदे आम खा गए? तुमने परिंदों को बाग में क्यों आने दिया? माली, गलती हो गई महारानी जी, अब किसी परिंदे को नहीं आने देंगे। अगली तस्वीर में महारानी गुस्सा करते हुए और माली हाथ जोड़े हुए। ये अगले साल की तस्वीर है। महारानी, पहले से भी कम आम? परिंदों को बाग में आने से रोका क्यों नहीं? माली, रोका था महारानी जी, एक भी परिंदा नहीं आने दिया, लेकिन इस बार तो फलों को कीड़े लग गए। परिंदे होते तो कीड़ों को खा लेते और इतने फल खराब नहीं होते। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का सबक नंबर 19 हमारे sathi जानवर यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.